Hello and welcome to SGR Education. Last ये मैंने एक वीडियो आप लोगों को कहा था कि inductive versus deductive teaching strategies का इस पांच टॉपिक की सीरीज़ में मिलेगा, उसके अलावा सिक्स वीडियो भी आ जाएगा, तो उसके लिए तैयार रहिएगा। इंडक्टिव वर्सेस डिडक्टिव कौन सी टीचिंग स्ट्रैटेजीज होती हैं और 25% डिस्काउंट जैसे कि आप लोगों को पता है Unacademy दे रही है, छः महीने का Subscription एक्स्ट्रा दे रही है, तो आप लोग S G R Y T code use करिए और आ जाइए Plus Subscription के अंदर, जहाँ पे आपको नोट्स, क्लासेस, उसके अलावा प्रैक्टिस सेशंस, उसके अलावा जितने भी क्विजेज होते हैं वो सब मिल रहे हैं, तो ज़रूर इसका यूज़ करिए। प्लस के प्लेटफॉर्म पे आप लोगों को अभी मैं तीन, तीन बार पढ़ा रहा हूँ, डेढ़ डेढ़ घंटे की तीन क्लासेस हो रही हैं, रोज़ सुबह ग्यारह बजे कॉमर्स की, छः बजे और दस बजे रात को पेपर वन की क्लासेस हो रही हैं। एनरोल कर लीजिए, it's a good opportunity. पच्चीस परसेंट फीस भी कम हो जाएगी और छः महीने एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। आप चेक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। क्या होती है इंडक्टिव वर्सेस डिडक्टिव स्ट्रैटेजी? तो जैसे कि हमने देखा कि जो कॉन्सेप्ट अटेनमेंट मॉडल हमने ब्रूनर का पढ़ा था वो एक इंडक्टिव टीचिंग स्ट्रैटेजी थी, और इसी एग्जाम्पल को अगर हम समझे तो हम ये समझ सकते हैं कि कैसे फैक्ट्स लर्नर्स को प्रेजेंट किए जाते हैं, फिर उसके बाद वो इन चीज़ों के कैरेक्टरिस्टिक्स को समझते हैं, वे अप करते हैं, किस चीज़ की कितनी इंपॉर्टेंस है ये समझना मतलब वे अप करना होता है, और फिर अपने फैक्ट्स के साथ आते हैं और कॉन्सेप्ट को अप्लाई करते हैं। तो जो डिडक्टिव मॉडल ऑफ टीचिंग है, ऑन दी अदर हैंड वो इस तरीके से काम नहीं करता है। वो क्या करता है, प्रेजेंट करता है स्टूडेंट्स को सबसे पहले रूल्स, जबकि इंडक्टिव में बंदा इंसान जो है वो रूल लास्ट में बनाता है और अप्लाई करता है फिर कॉन्सेप्ट को और फिर एक्सप्लोर करता है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को। तो जो इंडक्टिव मॉडल है उसके कई फायदे हैं डिडक्टिव के ऊपर, ये कहा जाता है। तो देखिए, सबसे पहले अगर मुझे किसी की थिंकिंग को स्टिमुलेट करना है तो मेरे काम इंडक्टिव आएगा। ये बात हमेशा याद रखिएगा कि सभी तरह की इंडक्टिव स्ट्रैटेजीज स्टूडेंट्स को चैलेंज करती है ज़्यादा सोचने के लिए, ज़्यादा एक्सप्लोर करने के लिए, और इसी वजह से एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो अपनी प्रोसेस ऑफ रीजनिंग को सुधारेंगे, एनालिसिस को सुधारेंगे, लॉजिक का यूज़ करेंगे आंसर्स पे आने के लिए, और इस तरीके से वो एंगेज करेंगे एक हायर कॉग्निटिव फंक्शन में, और इससे उनकी जो लर्निंग एजिलिटी है वो भी सुधरेगी। दूसरी चीज़ है कि एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन बनती है। कई बार ये क्रिटिसिज्म होता है ट्रेडिशनल टीचिंग टेक्निक्स का, जो कि लेक्चर्स पे और रोट लर्निंग पे ज़्यादा रिलाई करती है, और फिर वहाँ क्या होता है कि डायरेक्टली आप फैक्ट फेंक रहे हैं, इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं, बच्चे इन्वॉल्व नहीं हो रहे। तो ये चीज़ है कि इंडक्टिव मेथड ज़्यादा एक डीपर अंडरस्टैंडिंग जो है वो प्रमोट करते हैं मुकाबले डिडक्टिव तरीकों के या टीचर लेड प्रैक्टिसेस के। स्टूडेंट लेड प्रैक्टिसेस को ऑलवेज बेटर माना जाता है और उनको प्रॉब्लम देके खुद एक्सप्लोर करने की अपॉर्चुनिटी देना इंडक्टिव मेथड्स में जो आता है वो ज़्यादा बेहतर मानी जाती है। प्रमोट करते हैं लाइफ लॉन्ग लर्निंग। देखिए, लर्निंग जो है वो कंसिडर की जाती है कि something we do as young people only, no. आ, आज के समय में ये लाइफ लॉन्ग लर्निंग का समय है, हमें डेवलप होना होगा। तो मोर एंड मोर हमें समझने की ज़रूरत है कि हम प्रोफेशनली जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं तो इंडक्टिव मेथड ऑफ टीचिंग हमको मदद करते हैं क्यूरियोसिटी, कल्चर ऑफ क्यूरियोसिटी पैदा करने के लिए, कल्चर ऑफ लर्निंग पैदा करने के लिए, क्वेश्चनिंग, जट लास्ट लाइफ टाइम क्वेश्चनिंग तो हमेशा करता है इंसान। तो सेल्फ गाइडेड लर्निंग एक बड़ा पावरफुल टूल है जिससे कि हम कॉन्सेप्ट अटेनमेंट मॉडल में भी ये पढ़े थे और फिर ऐसे इसको आगे लेके जाना है। तो जो डिडक्टिव मॉडल है वो टीचर लेड स्ट्रैटेजी है, जिसका समय आज के समय में, अ, जिसका ट्रेंड बहुत कम हो गया है। स्टूडेंट लेड एक्टिविटीज़ को, इंडक्टिव एक्टिविटीज़ को ज़्यादा बेटर माना जाता है।
कि भाई आप स्टूडेंट्स को फैक्ट दे रहे हैं और वो सीख रहे हैं, लेकिन इस चीज़ से उनकी इंडिपेंडेंट लर्निंग नहीं हो रही है, क्रिएटिविटी उनकी आगे नहीं बढ़ रही है। और इंडक्टिव स्ट्रैटेजीज जो है, हालांकि ये बात ध्यान रखना ज़रूरी है कि वो हमेशा इफेक्टिव नहीं होती है जहाँ पे कॉन्सेप्ट कॉम्प्लेक्स हो, एम्बिगियस हो और डिपेंड करता है फैक्ट पे ज़्यादा जो स्टूडेंट को नहीं पता है। तो इसलिए हर चीज़ की अपनी जगह है, लेकिन प्रैक्टिसेस को ज़्यादा इंडक्टिव करने की ज़रूरत है, ज़्यादा स्टूडेंट लेड करने की ज़रूरत है। लेकिन जहाँ फैक्ट्स हैं वहाँ डिडक्टिव अप्रोच आज भी काम आएगी, वहाँ लेक्चर्स और रोट लर्निंग काम आएगी। जिनको 20 तक के पहाड़े नहीं आते, उनकी मैथ्स अच्छी नहीं हो पाती, चाहे वो रोट लर्निंग से ही सिखाए हों उन्हें। जिनको क ख ग और ए बी सी डी बहुत अच्छे से बोलना सिखा देते हैं, उनके लैंग्वेज डिक्शन में प्रॉब्लम नहीं होती, चाहे रोट लर्निंग से ही सिखाए हों। तो कुछ चीज़ें रोट लर्निंग और लेक्चर्स के थ्रू भी बहुत इफेक्टिवली काम करती है, जहाँ स्टूडेंट पे कुछ कॉन्ट्रीब्यूट करने के लिए है ही नहीं। एक ऐसा टॉपिक है जो कि मुश्किल टॉपिक है, वहाँ लेक्चरिंग ही काम आएगी, कॉम्प्लेक्स टॉपिक में लेक्चरिंग ही काम आएगी, वहाँ पे टीचर लेड ही होना पड़ेगा क्लास को। तो ये भी ज़रूरी है कि हम दोनों मेथड्स में ही समझें। मैंने दोनों चीज़ें आपको बताई हैं, आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में आपको क्या बेहतर लगता है, इंडक्टिव या डिडक्टिव। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, एक वीडियो और आएगा आज, उसको देख लीजिएगा। सब्सक्राइब करिए चैनल को, आपको ऐसे ही रेगुलर कंटेंट अब देखने को मिलेगा लगातार। शुक्रिया।